तो आज है सैटरड़े और सैटरड़े को ना हमेशा कुछ ना कुछ अलग बनता है नॉर्मल रोड की सब्जी नहीं बनती तो सैटरड़े का जो खुशी है वो आप लोग भी समझ सकते हो जो लोग जोब करते हैं ज्सकूल कॉलेज जाते हैं कि संड़िगोज छुट्टी होती हैं सटरड़े की जो इवनिंग होती हो कितनी ज्यादा स्पेसल होती है तो आज की आज की तहीतर थायार्याद लिया मासाला-डुसा की उजले मैं आपको भी धासिया हम लोग मिसाला-डुसा कैसे बनाते हैं डू तो कि इसको भिगों के रख लेंगे 2 गंटे के लिए जब दालो जाए तो मिन्गों फीस लेए और जो बैटर होता है हमारे इसको फर्मेंट होने में गरमीयों में इसको लगवग आफ से दस घंटे लगता है यह अच्छे से फर्मेंट हो जाता लेकिन सर्दियों के टाइम में 24 घंटे भी लग जाते इसको फर्मेंट होने में थोड़ा सा पानी विला दूंगी जार को हिला कर इसके मैं डाल दिया है यह देखिए अभी आपको थोड़ा पतला लग रहा है जब हम इसको पूरी राज छोड़ देंगे तो देखिए देखि की दार और में पासे कुछ सबज्जी आंप अपनी मन पसंद की इसमें डाल सकते हैं गया तिंड़ा नो कोई भी आपस अब में बाग एक नो बेंगन उर मैंफे और पानी जो तो इसमें हमने डाल दिया नमक और ये थोड़ी सी हल्दी और अब जो कूकर में एक सीटी आजे जो आज को थोड़ा से धीरे कर दीजिए 15-20 मिनट तक इसको पकने दीजिए शिवाश जो इसको पकड़ो एक और तोड़ लूँ कि दाल और सब्जिया उबलती है इतने में मसाले की तैयारी कर लेती है तो आलू को मैंने पहले से उबाल के रखा हुआ थे इनको छील लेती हूँ अब उनको हाथों से फोड़ लेंगे बिलकुल बारी सबसे पहले हम छोक क्यार करेंगे जो मसाला हम बना रहें डोसे के लिए इसको और सामबर के हम एक साथ छोक लगाएंगे और बाद में फिर इसको आधा आधा कर लेंगे तो मैं इसमें डाले एक चमश तेल तेल गरम होते हम इसमें डालेंगे राई नरी पत्तो नरी प्याज प्याज भूनती इतने मैंने इमली पानी में भिवोई थी जिसको मैं सामबर में डालूँगी इस इमली को हम छान लेते हैं इस इमली के पानी से सामबर में अच्छी खटास आएगी प्याज के भूनती हम इसमें डालेंगे मसाले हल्दी लाल मिर्च धनिया पाउडर जो हमारा छोग के वो तैयार हो चुका है मैं क्या करूंगी छोग को आदा आदा कर लूँगी आदा जो हमने सामबर बनाया उसमें डालेंगे और आदे में हम दोसे के लिए मसाला बनाएंगे तो आदे में मैं आलू डाल दूँगी इसमें हम डालेते हैं नमक इसको हम निकाल लेंगे और इसी कड़ाई में सामबर में तड़का लगा लेंगे इस डाल ये सबजी अच्छे से उबल चुकी है इसमें हमें डाल दूँगे इमली का पानी अब जो छोग हमने अलग किया था वह वापस कड़ाई में डाल लेके अब इसमें एक उबाल लाने देंगे और आखिर में डालेंगे सांबर मसाला इसमें डालेंगे तो ये अधि अब इसमें उबाल आ गया अच्छे से अब इसमें डाल देते हम यह सांभर मसाला मसाला हमारा तैयार है सांभर भी बन गया अब दोसे और बच्चे दोसा भी बना लेके एक नंक आघर डोस में डालेंगे गल्हां के लिए जुड़ार पानी जोड़े था तो विल्कुल आखिर में यह अब नमक डा लेंगे जरुड़ा अब हम तवे पे बैटर राम यह दालते हुआ यह धा बैटर यह जो दो ढुंदे नि живот में जगते कि यह सा शाहिँ जान तवे पर दाल दो लेकिन तेज गरम बिल्कुल भी नहीं बिल्कुल भी इसको अच्छे से फैला देंगे तवे पर डालती देखो दोसा अच्छे से फूल गया बहुत अच्छे से इसमें जाली पढ़ गई इसका मतले हमारा जो बैटर ता वह बहुत अच्छे से फर्मेंट किसी भी चम्मच या चक्कू की हैर्प से हम देखेंगे किनारे असानी से अलग और इसका मतलब दोसा पक चुका है अब इसके जो मसाला आपने बनाया था वह फैला लेते हैं तो यह देखो डोसा बनाते बनाते हैं अधेरा होना शिरू हो गया है खाने का भी टाइब हो गय है बच्चे खाने के लिए कि अधे कि कितने अच्छे से डोसा बनाया बिल्कुल क्रिस्पी बनाया बहुत असानी से तहुए इसे छूट जाता है अलग हो जाता है बिल्कुल भी नहीं चिपकता मैं आपको पीछे से भी दिखाती हूँ यह देखिए बहुत अच्छा सीका है बिल्कुल क्रिस्पी जैसे आप मार्केट में खाते हूं बिल्कुल वैसा तो चलिए अब सामबर डालकर बच्चों को खिलाते पूछने कैसा बनाया मैं खाता है ब सामबर ग्राद सुषाल अच्छाँ तो चाहां अपाने को खिलाते हुआ यह दो तोगने हुआ को तो यह कि खाते हुआ अबस्यूर्सले में शाचा सीका बाल्स्तुल वाहुता बिल्सका टालकर दोटने बिल्सका बालकर्स सjenते हूआ हुआ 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 झाल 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 झाल